Hello friends, welcome to Commerce World. आज का हमारा टॉपिक है detail meaning of credit rating agencies. Previous video में हमने क्रेडिट रेटिंग का मीनिंग समझा था, एडवांटेजेस समझे थे, डिसएडवांटेजेस समझे थे। आज हमने डिटेल मीनिंग समझना है Credit Rating Agencies का। इधर हम सिर्फ Credit Rating Agency को समझेंगे, देन नेक्स्ट वीडियोस में हम इसके फंक्शंस क्या होते हैं, इसके इंपॉर्टेंस क्या होते हैं, किस किस टाइप की एजेंसीज हैं, ये क्या सिंबल असाइन करती है, उन सिंबल्स के क्या मतलब है, वो अलग अलग सेपरेट वीडियो में हम समझेंगे। आज हम सिर्फ इसका Credit Rating Agency का मतलब समझते हैं, क्रेडिट रेटिंग हम समझ के आ चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ बोला है a credit rating agency is a financial referee. जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज होती हैं ये क्या होती है, फाइनेंशियल रेफरी होती है, जो कि एक इन्वेस्टर को, एक लेंडर को गाइड करती हैं कि कितना सही है और कितना रिस्की है कहीं पे इन्वेस्ट करना। कहीं पे इन्वेस्ट करना मतलब कंपनियों में इन्वेस्ट करना। तो कहीं ना कहीं ये कंपनियों को क्या करती है, रेट करती है और उनको असेस करती है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं क्रेडिट रेटिंग को हम बोल सकते हैं कि ये फाइनेंशियल रेफरी है, जिसका क्या काम है, असेस करना और रेट करना किनको, कंपनियों को, कि कितना सही होगा कितना गलत होगा अगर आप यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहते हो या इनको मनी देना चाहते हो, लेंड करना चाहते हो, ठीक है। दे गिव स्कोर्स, ये क्या करती है, स्कोर देती है। जैसे स्कूल में हमें ग्रेड्स मिलते थे ना, तो ये भी क्या करती है, <clears throat> स्कोर्स देती है कंपनियों को। क्यों देती है? ताकि लेंडर्स को हेल्प हो जाए। लेंडर कौन होते हैं? जो कंपनियों को पैसा दे रहे हैं। कंपनियों को भी तो पैसा चाहिए होता है ना। तो ये कहाँ जाते हैं? बैंकों के पास जाते हैं। अब बैंकों के पास जाएंगे तो बैंक क्या करती हैं, कहीं ना कहीं इनका देखती है फाइनेंशियल बैकग्राउंड कि हाँ भाई कैसे हैं, प्रीवियस अगर इन्होंने लोन लिया था तो क्या ये पे करते थे कि नहीं, ये हम सारा हम क्रेडिट रेटिंग में समझ के आ चुके हैं। तो अब लेंडर को हेल्प करने में आ, मतलब कि मुझे देना चाहिए नहीं देना चाहिए, उसको क्या हेल्प हो जाती है। It is a safe to lend money to a person. तो कहीं ना कहीं क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज क्या है, रेट करती हैं ताकि लेंडर को हेल्प हो जाए कि क्या ये सही है अगर मैं इसको मनी दूँ किसी कंपनी को, ठीक है, किसी पर्सन को, किसी गवर्नमेंट को। अ हायर स्कोर, अगर किसी कंपनी को हाई स्कोर मिला मतलब कि वहाँ पे लेस रिस्क है, आप क्या है वहाँ जा सकते हो, आप वहाँ पे लैंड कर सकते हो, आप वहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो। वाइल अगर किसी कंपनी का लोअर स्कोर है तो इसका मतलब क्या है, वहाँ पे रिस्क बहुत है, तो वो आपके ऊपर है, ठीक है, अगर आप रिस्क टेकर हो तो आप कर सकते हो। This rating can influence things, ये जो रेटिंग होती है ये बहुत ही चीज़ों को क्या इन्फ्लुएंस करती है। जैसे कि अगर रेटिंग ज़्यादा है कम है तो ये क्या क्या चीज़ों को अफेक्ट करती है, इंटरेस्ट रेट, ठीक है, क्योंकि लेंडर क्या है, लेंड करेगा मनी को, तो इंटरेस्ट क्या रहेगा, ठीक है, टाइम क्या रहेगा उस रीपेमेंट का, और टर्म्स एंड कंडीशंस क्या रहेंगी। तो ये रेटिंग क्या है, इन चीज़ों में बहुत इंपैक्ट करती हैं। तो अब हम देखते हैं meaning. The credit rating agency look at your financial history. जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है ना, वो क्या करती हैं, कंपनियों का फाइनेंशियल हिस्ट्री को देखती हैं। लाइक वेदर क्या देखती हैं कि क्या आप, आप मतलब कंपनी, क्या कंपनी ने पास्ट के लोन्स को टाइमली पे किया था, ठीक है, और अगर नहीं किया था तो कितना इनके ऊपर ऑलरेडी आउटस्टैंडिंग डेट है। दे दे देन यू, वो क्या है, फिर आपको स्कोर देती है उस बेसिस पे, kind of like grade, grade देती है। जैसे ग्रेड स्कूल में मिलते थे ना, A A A B A A plus, ठीक है, B plus, C D E F, ऐसे जो ग्रेड मिलते थे, वहाँ यहाँ भी यही मिलते हैं कंपनियों को। दिस स्कोर टेल्स, ये स्कोर क्या है, टेल करते हैं बैंक को कि आप कितना ट्रस्ट कर सकते हो इस कंपनी को अगर आपको लोन देना है तो नहीं। तो ये देखो कितनी ईजी सी ये डेफिनेशन है, आप इसको अपने पेपर में लिख के आ सकते हो, ठीक है।
और समझते हैं इसको, मैंने बोला डिटेल मीनिंग है तो यहाँ पे हमने इसको और किस किस वे से क्या हम समझ सकते हैं वो सारा हमने देखना है। If you have a high score, अगर किसी कंपनी का हाई स्कोर है, इट मीन्स इसका मतलब यू आर रिलायबल बोरोवर, आप क्या हो, एक ऐसे बोरोवर हो, एक ऐसे पैसे लेने वाले हो जो क्या है टाइमली पे भी कर देते हो। एंड द बैंक इज़, और बैंक क्या है मोर लाइकली टू अप्रूव, तो आपके चांसेस बहुत हो जाते हैं कि बैंक आपको क्या लोन दे देगी बेटर टर्म्स पे, ठीक है। Like a lower interest as compare to lower interest, <clears throat> जैसे मतलब आपको लो इंटरेस्ट पे मिलेगा, ठीक है, and better terms and conditions पे मिलेगा। But if you have a low score, अगर आपका लो स्कोर है तो it means you might be a riskier borrower, तो आप क्या हो, रिस्कियर बोरोवर हो, आप टाइमली नहीं देते हो तो आपको इंटरेस्ट भी ज़्यादा लग जाता है और फेवरेबल टर्म्स भी नहीं मिलती हैं, ठीक है। In essence a credit rating agency help lenders, तो कहीं ना कहीं क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज लेंडर्स को ज़्यादा हेल्प करती है, जैसे बैंक हो गए, ठीक है, ताकि वो डिसीजन ले सके ईजिली, ठीक है, और वो ट्रस्ट कर सके कि आप, मतलब उनको कहीं ना कहीं रिस्क पहले कैलकुलेट हो जाता है कि यार देना है नहीं देना, अगर ये बहुत ही टाइमली पे कर देता है तो ठीक है, कम लेस इंटरेस्ट पे इसको दे दो, बट अगर ये नहीं देता तो इस पर इंटरेस्ट ज़्यादा लगा दो, ठीक है, कि पहले ही थोड़ा थोड़ा ज़्यादा ले लो ताकि अगर आगे जाके नहीं भी देगा तो चलो हमने पहले तो ज़्यादा ले लिया था इससे, तो ये होता है। नेक्स्ट है It tells lenders that you are really good at managing uh, money and they can trust you to pay them back. This often means you will get better deals when, मतलब कहीं ना कहीं अगर आपको रेटिंग अच्छी मिली है तो आप क्या हो, अपने टर्म एंड कंडीशंस पे क्या है लोन को ले सकते हो। On the other hand if अगर पर आपका अगर स्कोर क्या है कम है, जैसे डी है, एफ है, ई है, ये सब है, तो फिर कहीं ना कहीं आपके लिए दिक्कत आ जाती है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपको भी रहता है कि यार मेरे को ना टाइमली पे करना चाहिए, क्योंकि जब मुझे रेटिंग मिलेगी तो अगर गलत मिल गई तो आगे जाके भी क्या है मेरे को वो लोन लेने में दिक्कत आ सकती है, ठीक है। सो क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हेल्प करती है लेंडर की कि वो स्मार्ट डिसीजन ले सके, ठीक है, और उन्हें पता लग जाए करना है या नहीं करना इन्वेस्ट। फिर जैसे हमने फाइनेंशियल रेफरी बोला था, इनको स्कोर कीपर भी बोलते हैं, किसका, मनी का। A credit rating agency is like a score keeper for money, they give grades, वो क्या करती है, ग्रेड करती है पीपल को, बिजनेसेस को, कंपनियों को, ठीक है, कि कितने गुड हैं वो, ठीक है, कितने रिस्की हैं वो। Imagine you are in school, अब यहाँ एग्जांपल दिया है कि इमेजिन करो कि तुम क्या हो, स्कूल में हो and the teacher give you a grade, तो टीचर क्या करती है, तुम्हें ग्रेड देती है, ठीक है, कि आप आपने परफॉर्मेंस कैसी की अपने पूरे इस साल में। मार्च में ग्रेड मिलते हैं हमें कि हमने पिछले अप्रैल से लेके अभी तक के क्या किया, ठीक है। अ क्रेडिट रेटिंग भी क्या करती है, यही काम करती है, but instead of grading subject, वो आपको सब्जेक्ट पे ग्रेडिंग नहीं देती, वो क्या है, ये देती है कि आप कितनी जल्दी पे कर देते हो लोन को अपना वापस। If you get good score, जैसे स्कूल में अगर हमें गुड स्कोर मिलता था तो इसका मतलब क्या हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं सब्जेक्ट्स में, तो यहाँ भी अगर कंपनियों के केस में अगर उनको क्या है गुड स्कोर मिला हुआ है तो इसका मतलब कंपनियाँ भी अच्छा काम कर रही हैं, वो क्या है लगातार टाइमली अपना लोन पे कर देती हैं। अगर गंदा मिला है तो फिर मतलब कि तुम क्या हो, वहाँ स्कूल के केस में हम पढ़ते नहीं हैं, हमारी परफॉर्मेंस गंदी है, और यहाँ भी क्या परफॉर्मेंस गंदी है, मतलब हम टाइमली पे नहीं कर पाते हैं।
तो but if you struggle with school and get low grades, तो वही अगर ग्रो, जो हमारे ग्रेड्स हैं वो कम आए हैं तो इसका मतलब तुम्हें इंप्रूव करने की ज़रूरत है। तो वैसी कंपनियों को भी क्या है, अगर बैड Credit Rating मिली है तो उन्हें क्या है, एक वो दिया जा रहा है कि आपको इंप्रूव करो इनको, ठीक है, टाइमली पे कर दो अगली बार, तो फिर आपकी भी इंप्रूव हो जाएगी। Bank and other lender use these grade, और जैसे हमारे घर में जो ये हमारा रिपोर्ट कार्ड आता है उसको सारे देखते हैं, ठीक है, और वो जज करते हैं कि हम हमारी परफॉर्मेंस क्या रही। तो वैसे ही क्रेडिट रेटिंग को कौन यूज़ करता है, लेंडर्स करते हैं, ठीक है, वो यूज़ करते हैं ये ग्रेड्स को और देखते हैं कि क्या हमें इन्हें देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए मनी, ठीक है, ये सारी चीज़ें। तो इससे कहीं ना कहीं बैंक, बैंकर्स को, बैंकरों को और इन्वेस्टर्स को क्या होता है, बहुत हेल्प मिलती है। तो ठीक है, इतना ही हमारा मीनिंग था, ये हमने देख लिया इसको एग्जाम्पल के साथ भी, ये स्कूल टीचर के एग्जाम्पल के साथ भी हमने समझ लिया, इसका मीनिंग भी समझ लिया, इसे और क्या क्या बोलते हैं वो भी समझ लिया। आज की वीडियो इतना ही थी, अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद, थैंक यू।